पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी लिव आप डाउनलोड करें कर दो ख्रैंक कर रही हो ना कोई सप्राइज है मेरे लिए बहुत सोचा मेंने बहुत सोचा और सोच समझ कर इस नतीजे पर पहुंची हूं कि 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 मैं तुम से शादी नहीं करना चाहते मर्वनाब्यक कर रही हो पल्लवी मजब कर रही हो तुम मेरे साथ назад कुझ देर पेहले तुम्हेशादी के लिए कितनी खुश थी क्यों कर रही हो यह सब पल्लवी सई कहा तुम ने कर ख़र क्या रही हूं मैं देखो ना सब सब ये सब सफाई सब सब लोग पूछते हैं कि क्यों परलवी बच्चे भी पूछते हैं कि मां हमेशा तुम घर की सफाई ये चीजे संभालना अब क्या समझाओ मैं उन्हें कि जो बाकी रह गया है उसे सहज कर रख रही हूं सामान क्योंकि हमारा रिष्टा तो सहज नहीं है तो ये सब शादी के बाद रे शादी के बाद क्या क्या यहीं दर्द परिशानी चिंता स्ट्रेस यही सब तो दिया है मुझे इस शादी ने फिर वापस क्यों ठक गई हूं मैं नहीं चाहती नहीं चाहती मैं और परिशानी यहीं सोच सोच कर कि निखिल मेरे बारे में क्या सोचेगा अब कौन उंगली उठाएगा मुझ पर अपने अस्तित्व को अपने स्वाभिमान को फिर से कैसे समेट हूँ मैं इसलिए ये सामान समेट रही हूँ अच्छा हुआ जो किननो मा के सामने सब सच आगया सब पता चल गया उन्ये अब कोई दिखवा आखे नहीं पताए क्या एसास हुआ है मुझे कि इतने सालों बाहर आजाद हूँ है अब अब नहीं जेलना मुझे ये सब, नहीं बनना उस खूटे से, जहाँ जहां सिर्फ मुझ पर सवाल पर सवाल उटते हैं, बस बहुत हो गया, ना पत्नी होने का ना टक, ना बहु होने के जिमेदारिया, बहुत कर लिया मैंने. इनाफ यार बलवी इनाफ इतने सालों है मुझसे जादा तुम्हें इस रिश्टे पर विश्वास था जानती हो न तो मुझे लगता था कि मैं मैं तुमसे प्यार करती है पर गलत थी मैं बहुत गलत यह अंगा तुमने यही कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती नहीं करना चाहती तुमसे शादी उसे प्यार महीं करती तो किस्चे प्यार करती हो रनवीर से रनवीर से प्यार करती हो सावित कर दिया न तुम्हें एक सेकिन नहीं लगया मुझ पर उंगली उठाने में नहीं, रनविर से प्यार नहीं है मुझे, पर मुझे तुमसे भी प्यार नहीं है, और जब मैं तुमसे प्यार ही नहीं करती, फिर क्यों करूं है ये शादी, जिस शादी से मुझे सिर्फ तर्थ और जिल्लत का एहसास मिला है, पता है, पता है क्या समझाया मुझे, प्यार हो तो इंसान हस्ते हस्ते अपने जान दे दे और देखा ना देखा ना तुमने कैसे पिछली दिनों से तुम्हारी माँ हर छोटी चीज के लिए मुझे कोस्ती रहती है मुझे दोशी ठेराती है सब के सामने क्या कुछ नहीं कहा उनोंने मुझे मेरी बेहिज़दी की, मुझ पर इल्जाम लगा है, मेरी परवरिश पर इल्जाम लगा है, अब तुम्हारी माह के हाथों और अपमान क्यों सहू मैं। जूट, जूट बोलती हो तो, अब जब सच सब के सामने आ गया है, तो तुम सच्चाही का सामना क्यों नहीं कर रही हो, अगर तुमने इतना कुछ साह है, तो तब क्यों नहीं कहा, अब क्यों कह रही हो, जब हमने साथ पेरे लेने का वचन दिया है, अब क्यों कह रही हो तु यह तुम्हारा अकरी फैसला है ठीक है नीचे चलो मेरे साथ और सब को बता दो के यह तुम्हारा अकरी फैसला है क्योंकि तुम खबना फैसला सुना कर या आराम से नहीं बेर सकती मैं सब को जवाब नहीं दूगा मैं पहले भी को देख के आती है निगमा सी अब मैं जाती हूँ दी के पास देखती हूँ क्या हुआ है क्या हुआ देख क्या रही हो चलो मेरे साथ नीचे और पंडिट जी से कह दो कि यहां से चले जाए कोई फेरे नहीं होंगे सारे रिष्टिदारों से कहे तो चले जाने के लिए मैं तुम से शादी नहीं कर रही है इसका मतलब यह नहीं कि तुम सब को जाने के लिए कहाओ क्या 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 रही हो मेरी कुछ समझ दीप नीचे वो सब और भी आपको इतने अच्छे से तैयार किया था अपने अपने कपड़ी के बदल लिए सुनाली इस वक्त तुम यहां से जा सकती हो नए सुनाली रुक जाओ अच्छावा तुम यहां आगे अज तुम्हारी शादे होगे इसी मंडब में सारे महमानों और रिष्टदारों के सामने निखिल के साथ दीए आप क्या बोल रही है आप इसा सूच भी कैसे सकती है दिमाग खराब है का तुम्हारा समझ में यहाता मुझे पहले खुद कह दी हो कि शादी मुजाक नहीं है तो यह क्या है? सच सच तो यही है ना निखिल कि सोनाली हमेशा से ही हमारी शादी और हमारी शादी शुदा जिन्दगी का हिस्सा बनी रही है तो अगर मैंने तुम दोनों के शादी का सोचा तो इसमें हैरान उने वाली क्या बात है? हमारे रिष्टे में हमेशा से ही तीसरे पहे की तरह साया बना रहा है इसका और इस बात से इनकार तुम भी नहीं कर सकते बहुत कोशिश की मैंने इस बात को नजर अन्दास करनी की कि मेरी छोटी बहन और तुम अब मान लिया है मैंने तिरसे वही हो जन, वही शक और तुम्हारी माह को भी यही लगता है ना कि मैं तुम्हारी लाइक नहीं हूँ, तो फिर ठीक है, तुम्हारी माह को भी मुझसे ज्यादा सोना लही पसंदाने लगी है, तो तुम्हे भी तुम्हारी माह की पसंद से ही शादी करने चाहिए, ती यह अब कैसी बाते करें मैं किया हम जीचू? बुड़ी देर पहले ही इतना ड्रामा हुआ है और फिर भी अपने एंटर्टेइन्मेंट के लिए और ड्रामा करना है लोंको चुपकर इस बार मैं हर्श की बाद से सहमत हूँ क्यों कर रही है मम्मी एसब? क्या मम्मी ने पापा से चादी करने का फैसला बदल दिया? कितने एक्साइटेटे हैं हम सब आज के दिन के लिए और मम्मी एसब क्यों? मुझे तो लगता था कि मम्मी पापा के साथ बहुत खुश है लेकिन फिर वो क्यों हट कर रही है पापा को? मैं देख कर रहा हूँ चल कर रहा है मैं भी आज़ा है मैंने ये कैसे सोचा? नहीं ने खिल तुम ही ने मुझे ये सोचने पर मजबूर कर दिया पिछले कई दिनों से तुम ही तो ये बोलते आये हो कि तुम्हें कितनी फिक्र है सुनालिकी उसके लिए अच्छे से अच्छा डॉक्टर लाना चाहते थे तुम ये और कसे डॉक्टर बुलाने के लिए तयार थे उसकी तबियत ठीक नहीं है उसे नीन नहीं आती उसकी दिमागी हालट ठीक नहीं है इतनी ठड़ में देराद उन कैसे जाएगी वगेरा वगेरा तुम ही नहीं तो उसकी बीमारी के बारे में सबसे पहले मुझे पताया था वो घर से कहीं नहीं जाए यहीं चाहते थे तुम भूल गए बेरा वहीं नहीं जाएभ figur जाएगी णानी झाहते बारे में सबसे खजया में सबसे हो ढइंडरी तुम